हलो फ्रेंड्स, तो मैं आज क्लास 6 साइंस का चैप्टर 10 Motion and Measurement of Distance उस पे डिस्कस करने वाला हूँ तो इस वीडियो में मैं इन सब पॉइंट पे डिस्कस करूँगा Story of Transport and How Wide is this Disc, Some Measurement, Standard Unit of Measurement and Correct Measurement of Length तो आपकी बुक NCRT है, उसकी ये टॉपिक है इस पे मैं सिर्फ Measurement of Distance पे डिस्कस करने वाला हूँ और आपका जो Next Part आएगा उस पे डिस्कस करेंगे Motion and its Type उस पे Brief Discussion होगा Motion क्या होता और उसके Types क्या होते है So हमारा पहला Point क्या है? Story of Transport तो जैसे अभी आप देखेंगे कि हम क्या आभी प्रिजेंट में हम बाइक यूज़ करते हैं हम बस यूज़ करते हैं, रेल यूज़ करते हैं and एरो प्लेन यूज़ करते हैं, और अगर हम इसकी storage आई इसकी history में जाएं तो सबसे पहले क्या होता था कि अगर human को एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाना होता था उनके पास option पैदल था वो पैदल जाते थे फिर invention आया थोड़ा धीमिदी में करके वो क्या यूच करने लगे उन्होंने सबसे पहले पैदल के बाद उन्होंने क्या यूच किया एनिमल के यूच के बाद वील का इन्वेंट किये वील का इन्वेंशन ही एक revolution ला दिया जैसे ही वील का इन्वेंशन हुआ revolution means wheel का invention हुआ फिर हमने उस wheel के यूज करके गाड़ी बनाई means wheel उसमें हमने उठका यूज किया और wheel उसमें set करके animals के साथ जोड दिया इससे क्या हुआ कि उन दोनों में speed आ गई और इससे फाइदा यह हुआ कि समानों को एक अस्थान से दूसरे सामान लेकर जाना रहता था हमें मूफ करना रहता था यह काफी easy हो गया वील का invention से हमें transport में काफी easy हुआ फिर उसके बाद हमने ship का यूज हुआ पानी में ship बना लिया फिर उस इंजन का यूज होने के बाद इंजन का यूज हुआ इंजन से गाड़ी बनी means speed पकड़ते गए invention से क्या हुआ speed यह क्या है मारा history of transport story means story of transport means sport फिर animal उसके बाद ship ship के बाद इंजन का यूज हुआ से गाड़ी बनी फिर plane बना cycle बनी means जो वरतमान में हम देख रहे हैं जिन सारी चीजों को वह सारी चीजें धीमिदी में invent हुई अब time to time आप तो आ रहा है metro आ गई hyperloop आने वाला मतलब speed पर focus किया जा रहा हम कम से कम time में ज्यादा से ज्यादा distance को cover कर ले यह transport अब जैसे आने वाले time में हम क्या पढ़ेंगे metro भी हमारी history हो जाएगी जब hyperloop आ जाएगा story of transport अब next है हमारा how wide is this desk इसमें क्या समझ्या है suppose यह आपके पास एक क्या है डेस्क है अब how wide means अगर इस डेस्क का अगर आपको इस डेस्क की measurement करनी हो तो इस पहले क्या होता था इस डेस्क को होती थी इसका में निकाल लेते थे और में इसको रखते थे एक गिली फिर उसके बाद फिर एक दूसरी स्टिक रखके मिजर करके बता देते थे किसकी लेंथ यह है how wide is this desk means इसकी लेंथ कि इसकी ब्रेट कितनी हम स्टिक से मिजर करके बता देते थे सो इसमें फिन revolution आया मिजरमेंट में में सम मिजरमेंट अब इस पर हम डिसकस करने वाले हैं क्या हुआ यह इस्टिक भी प्रॉब्लम करता था मिन जैसे हमें एक टेबल लेनी हूँ हमने यहां पर कोई मिजर करके गया उसे नेक्स्ट प्लेस पे अब वो क्या हुआ वो इस् सिस्टम बनाया था वहले इसी सी यूज करते थे इस्टिक यूज करते थे या अपने आसपास जो होता था मुसका यूज करते इंदस वैली सिवलाइजेशन में एक revolution है वो क्या करते थे वह हैंड्स पैन का यूज करते थे मिन्स यह जो आपकी हाथ के बीच का हमारे यह इस और उस ओंगले फिंगर के बीच की जो distance है इसे बोलते हैं Hands Pym तो Hands Pym यूज क्या जाता था उसको यूज böiज करते थे फिर उन休休 करते थे पिर उना subsidy लया क्यूबविट पेम हमारे हैंड की यह distance और यह distance इससे मीजर किया जाता था चीजों को क्यूबवीट आया फिर मिध STAR में क्या हुआ measurement में revolution आया इससे भी problem होती थी किसी का हाथ बड़ा है किसी का छोटा है इसमें भी problem आने लगी अगर हमें एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर किसी distance को मिजर करना हो body distance को मिजर करना हो so body distance को मिजर करने के लिए क्या होता है food का यूज करते थे पैर का यूज करके बड़ी डिसन्स को मीजर करते थी इसमें भी प्राब्लम आने लगा तो फिर क्या हुआ कि फ्रेंच इन 1719 फ्रेंच कंट्री ने एक मेट्रिक सिस्टम बनाया किस सन में 1719 में फ्रेंच French country निए एक metric system बनाया उस metric system में एक scale बनाई metric system means क्या हुआ meter बनाया अब उस meter में क्या था meter को decide किया गया 1 meter equal to 100 cm 1 meter equal to 100 cm decide किया गया metric system में and 10 cm equal to 1 mm and then उसके बाद decide किया गया कि 1 meter equal to how many mm 1000 mm यह क्या बना फ्रेंच कंट्री ने इस मेट्रिक सिस्टम को डिसीजन लिया और यह मेट्रिक सिस्टम इंटरनेशनल सिस्टम बनाया गया अगर हम एक कंट्री से दूसरे कंट्री में अगर हम मूफ करते हैं तो वहां पे भी इसका फालो अप किया जाएगा फिर क्लॉथ को मेट्रिक मीटर की एक रॉट बनाई मिन्स हमने क्या बनाए अब हम देखें कि उस इसकेल बनाएगी अब लॉग दिस स्केल जीरो तू वन यहां से जिरो सुरू हुआ यहां पर इंड है मिन्स 30 सेंटी मीटर की ये स्केल है कितनी इसके हैं वन तू थर्टी सेंटी मीटर इसी स्केल की लिंध इसकेल बनाएगे मेटरिक सिस्टम के इताहत यह स्केल डिजाइन की गई इसकी लिंध क च्सकेम है कि जोटी डिस्टू को मिसर करने के लिए हमने सेंटी मीटर बनाया सैंटी मीटर किया हम के इसके दाने舟 के र। जैसे पिर क्या हुआ मीटर सोटी मिन्स जैसे चोटी चीजें थी मारे पास संटी मीटर फिर उससे बड़ी चीजें मीटर डिजाइन कर ले दे बट जब डिस्टन्स रहता था हम एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर मूव किये उस डिस्टन्स को कैसे मिजर किया जाए इसके किये किलो मीटर का डिजाइन किया गया किलो मीटर में क्या आता है जिसे वन किलो मीटर इकॉल टू कितना मीटर वन थाउजन मीटर फिर हमने दिमीदी में उसको एक समराइस करते गए हमने सब के लिए क्लॉफ मीजर करने के लिए मीटर रॉट बनाई हर चीज के लिए एक लेंड नापने के लिए हम लेंड नापने इससे लेंफ़ वी नाप सकते हैं किdaleं लंबा है लगारों कि सरे हमें मिजस हैं किखने मीट्र करना हो तो क्यों होगा इसमें से इन्हें क्यों अदुमिक जीन हो यह काफी डिफिक्टी जाईगी सो हमने क्या किया सब चीज का एक पैटरन बनाया छोटी चीजों को मीजर करने के लिए सेंटीमीटर स्केल और बहुत सारी सूस में चीजों को मीजर करने के लिए mm बना दिया, long के लिए हमने meter बना दिया, उससे भी ज़्यादा long के लिए हमने kilometer बना दिया, तो ये हमारा क्या था, standard unit of measurement, ये centimeter, meter, kilometer, ये क्या है measurement का standard unit अब क्या गरना है, correct measurement length correct measurement of length इसमें हमें ये ध्यान रखना है, जैसे कि suppose that ये आपकी एक disk बनी थी इसको अगर मुझे measure करना हो तो इसमें correct में क्या होगा, कि हमें ध्यान रखना scale, straight रखनी चाहिए, scale क्या है, straight रखनी जैसे इसको measure करना ये क्या है 18, approximately 18 centimeter इसकी क्या है, breath है बट इसमें क्या है, अगर हम इसको इस तरीके से measure करें, scale को ऐसे रखे then this is incorrect so इस topic में हमें समझ्या है correct measurement of length so correct measurement के वक्त आप scale को सीधा रखिए और पढ़ते वक्त जो हमारी eye की जो direction हो, वो एकड़म 90 degree पे होना चाहिए, means एकड़म इस तरीके से देखेंगे, this is incorrect इस तरीके से अगर हम देख रहे हैं, this is incorrect इस desk की हमें breath देखने के लिए हमें straight देखना होगा, means सीधा देखना होगा और इस scale का measure करने के लिए, इस scale से measure करने के लिए हमें सीधा, इस school को state, इस scale को state use करना होगा so यह हमारा क्या था, correct measurement of length so मैंने इस video में discuss कर लिया transport and how wide this desk and some measurement unit of measurement and correct measurement of length so next में हम क्या पढ़ने वाले हैं, motion, motion क्या होता है, what is motion and types of motion, so I hope आपके doubts clear हो गए होगे so video को like करें and अपनी classmate के साथ जरूर शेर करें I will be right back with next video, keep watching study yard, thank you so much